हमारे देश ने की सरकार ने सबका सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास इस मंत्र के साथ हम आगे बढ़े। हमारा जो विकास था इसमें यह कहा गया कि हम सभी प्रकार से समावेश करेंगे, विशेष रूप से सामाजिक समावेश होगा और हम सभी देश के सभी लोगों के विकास की हम बात करेंगे और हम साथ ही साथ भौगोलिक रूप से समावेश करेंगे उन सभी क्षेत्रों के लोगों का जो उस देश के अलग अलग भागों में रह रहे हैं। जब हम राष्ट्र के विकास की बात करते हैं, सबका प्रयास की बात करते हैं, तो देश उन सभी चुनौतियों को आगे लेकर आ हम बढ़े। जब बहुत ही ज़्यादा महामारी थी पूरे विश्व में, हमारे देश में, और हम आ, हमने बहुत ही ज़्यादा इसमें बात की कि किस प्रकार से हम बात करें और इसका परिणाम यह हुआ, इसके परिणाम स्वरूप हमारा जो युवा देश है, हमारी बहुत ही ज़्यादा आकांक्षाएं हैं और हमने लोगों ने अपनी उम्मीद जो जगाई कि हम उच्चतम विकास के लिए हम बात करेंगे। हमारी सरकार ने यह देखा कि किस प्रकार से हम आगे बढ़ेंगे और हम बहुत ही अच्छे मतादेश के साथ देश की जनता ने हमें आगे बढ़ाया है।
Inclusive development and growth.
जहां तक समावेशी विकास का संबंध है और हम इसको देख रहे हैं कि किस प्रकार से जो विकास के कार्यक्रम है पिछले दस वर्षों के दौरान, पहले यह था कि हम
Our humane and inclusive approach to development is a marked and deliberate departure from the earlier approach of provisioning up to village development programs thus in the past 10 years, however, have targeted each and every household and individual.
कराएं ग्रामीण विकास के जो कार्यक्रम थे पिछले दस वर्षों के दौरान अगर देखा जाए, उसमें हमने प्रत्येक घर के अंतर्गत चाहे सभी के लिए आवास की योजना हो, हर घर जल हो, या सभी के लिए बिजली हो, या सभी के लिए कुकिंग गैस हो, या सभी के लिए वित्तीय सेवाएं और बैंक अकाउंट खोलने की बात हो, हमने रिकॉर्ड टाइम में यह काम किया। जहां तक खाद्यान्न की चिंता का संबंध था, जहां तक खाद्यान्न की चिंता का संबंध था, उसे हमने बिल्कुल दूर कर दिया और हमने 80 करोड़ लोगों के लिए मुफ्त, बिल्कुल निःशुल्क राशन उपलब्ध कराया है। और जो न्यूनतम समर्थन मूल्य है, जहां तक अन्नदाता के उत्पादन के लिए हमने इसे समय पर लगातार आवधिक रूप से बढ़ाया है और जो आवश्यक मूलभूत आवश्यकताएं हैं उसने वास्तव में ग्रामीण क्षेत्र में लोगों की आय को बढ़ाया है। जो आर्थिक आवश्यकताएं हैं उनको हम इस प्रकार से ठीक कर सके और हम ज्यादा से ज्यादा नौकरियों के अवसर उपलब्ध करा सके। सामाजिक न्याय, हमारी सरकार एक ऐसी दृष्टिकोण के साथ काम कर रहे हैं कि हम सर्वांगीण, सर्वस्पर्शी और सर्वसमावेशी विकास करें।
Sarva Samaveshi. It covers all castes.
इसमें सभी जातियों को शामिल किया गया है और सभी स्तरों की जनता को शामिल किया गया है। हम भारत को एक विकसित भारत बना बना लेंगे दो हज़ार सत्ताईस सैंतालीस तक, दो हज़ार सैंतालीस तक भारत एक विकसित राष्ट्र बन भारत बन जाएगा। और इसको देखने के लिए हम लोगों की लोगों को सशक्त बनाने के लिए हम काम कर रहे हैं। पहले सामाजिक न्याय एक राजनीतिक नारा हुआ करता था हमारी सरकार के लिए। जो सामाजिक न्याय है एक बहुत ही प्रभावी और आवश्यक सरकारी मॉडल है, जो एक ऐसी स्थिति आ गई थी,
The saturation of covering all
एक ऐसी स्थिति जहाँ पर हम सभी दृष्टिकोण हमने ऐसा अपनाया है जहाँ तक हम एक व्यापक
justice.
व्यापक उपलब्धियों के साथ सभी को सभी चीजें दें। देखिए, वैसे देखिए, धर्मनिरपेक्षवाद वास्तव में यह हमारी क्रियाओं में है। हमने भ्रष्टाचार को खत्म किया है और हमने साथ ही साथ भाई भतीजावाद को भी खत्म किया है।
There is transparency.